नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अगर आप cryptocurrency में काम कर रहे हैं और आज भी आपको नुकसान होता है और आज आज भी आपको ये नहीं पता कि आपको कहाँ इन्वेस्ट करना है, रिस्क फैक्टर क्या है cryptocurrency के अंदर, किस तरीके से हमें कॉइन को चूज़ करना है, किस तरीके से स्टॉप लॉस लगाना है, किस तरीके से ट्रेड लेना है, किस तरीके से लॉन्ग टर्म के लिए हमें क्रिप्टो में ज्वाइन करना है, इन्वेस्टमेंट करना है, क्या-क्या चीज़ें बहुत ज़रूरी है cryptocurrency में काम करने के लिए, तो धिक्कार है आप लोगों के लिए, क्योंकि अगर आप 3-4 साल से cryptocurrency में काम कर रहे हैं और अगर आप ये नहीं सीख पाए हैं तो निसंदेह आपको cryptocurrency छोड़ देनी चाहिए, आपको किसी और काम में लगना चाहिए। दोस्तों मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि हम पिछले 2017 से मैं वीडियो बना रहा हूँ और हमेशा आपको गाइड करता रहा हूँ कि आप किस तरीके से क्रिप्टो में काम करिए, लेकिन आज भी ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे जो क्रिप्टो में काम कर रहे हैं या कर चुके हैं और वो आज भी क्रिप्टो को गालियाँ देते हैं और कहते हैं कि ये एक ऐसी चीज़ है कि जो आपको सड़क पर ला सकती है। लेकिन दोस्तों सच्चाई ये है कि ना तो उनको ए बी सी डी पता होता है, ना क्रिप्टो की एक्स वाई जेड पता होता है, मतलब जीरो होते हैं। केवल इस पर्पज से क्रिप्टो के अंदर आते हैं कि रातों रात वो करोड़पति बन जाएं, दस बीस हजार रुपए, दस बीस हजार डॉलर डालकर मिलियन बिलियन डॉलर वो कमा ले। काम धंधा नहीं करें, केवल बैठकर ही मौत से काम करें। तो क्रिप्टो में ऐसा नहीं होता। मैं आपको बताऊं कि क्रिप्टो में अगर आपको काम करना है, आपको सीखना बहुत ज़रूरी है, आपको प्रॉपर तरीके से अपना रिस्क मैनेजमेंट करना ज़रूरी है, आपको ये पता होना चाहिए कि हमें किस क्रिप्टो में ज्वाइन करना है, किस में कितना इन्वेस्टमेंट करना है। तो दोस्तों इसी के साथ मैं आपको जो बार-बार नए-नए वीडियो लेकर आता रहता हूं और आपको बताता हूं कि क्या अपडेट चल रहे हैं क्रिप्टो में और क्या होने जा रहा है, जिससे आपको नॉलेज हो और आपको ये पता लगे कि हमें क्रिप्टो में किधर मुड़ना है, कौन सा रास्ता चुनना है, कौन सी गली चुननी है जो आपकी मंजिल तक आसानी से ले जाए। तो दोस्तों मेरा नाम है आर के गुप्ता और आप देख रहे हैं Earn With Rk चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहली जो खबर आ रही है वो XRP की तरफ से आ रही है और मैं आपको बताऊं कि XRP आपने देखा होगा कि SEC के साथ मुकदमा चल रहा है XRP का और अभी तक वो फाइनल नहीं हो पाया है। और जो प्राइस चल रहे थे पॉइंट सिक्स, पॉइंट सेवन डॉलर के, और वो XRP के जो कॉइन के प्राइस थे वो पॉइंट थ्री डॉलर और पॉइंट टू फाइव डॉलर के आसपास भी पहुंच गए। तो ये एक बहुत चिंता की बात है। लेकिन हमने XRP को अपनी खबर में क्यों शामिल किया, तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज आ रही है XRP की कि XRP जो है वो लॉन्च करने जा रहा है अपना स्टेबल कॉइन बहुत ही जल्दी, जिसका नाम होगा USDS। और सबसे बड़ी बात क्या है, ये जो इसका स्टेबल कॉइन है ये एक तरीके से लॉन्च हो रहा है एक ऐसे प्लेट, प्लेटफॉर्म के ऊपर जो SEC से क्वालिफाइड Custodian है। मतलब SEC एक ऐसे प्लेटफॉर्म को इसने यूज किया है जो एसईसी द्वारा ऑलरेडी रिकॉग्नाइज है और एसईसी ने उसको एक तरीके से लाइसेंस दे रखा है, Custodian का काम कर रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर एसईसी जैसी संस्था जिस प्लेटफॉर्म को अपना Custodian नियुक्त कर देती है, मतलब एक तरीके से Custodian नियुक्त कर देती है, वो स्टेबल कॉइन ऑब्वियसली आने वाले टाइम में एक अच्छा ऑप्शन क्रिप्टो मार्केट में हो सकता है। और मैं आपको बता देता हूं कि वो क्या वेबसाइट है, और आप देख सकते हैं कि ये इसका नाम है स्टेबली, और स्टेबली जो है ये एसईसी के द्वारा अप्रूव्ड Custodian है और इस Custodian को यूज करके XRP जो है वो अपना स्टेबल कॉइन लॉन्च कर रहा है। तो दोस्तों ये एक स्टेबल कॉइन भी बहुत अच्छा साबित होगा क्योंकि पीछे से बैकअप जो है वो बहुत अच्छी है। दूसरा मैं आपको इस स्टेबली के बारे में आपको थोड़ा सा दिखा देता हूं कि आप इस एक्सचेंज पर जाकर तमाम जो स्टेबल कॉइन हैं उनको आप बाई कर सकते हैं। मल्टी चेन क्रिप्टो को ये सपोर्ट करता है। दूसरा ग्लोबल पेमेंट को ये एक्सेप्ट करता है। आप वीजा से, आप और किसी भी क्रेडिट कार्ड से, डेबिट से, आप इसमें जाके अपने फिएट करेंसी से आप इसमें क्रिप्टो जो है स्टेबल कॉइन आप इसमें खरीद सकते हैं। आप देखिए यूएसडीएस इसमें ऑलरेडी जैसे मैंने आपको बताया ये इसमें ऑप्शन आ गया है, यूएसडीसी भी है, USDT भी है, मतलब जितने भी बड़े बड़े स्टेबल कॉइन हैं वो सारे इस प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है। इवन इस पर बड़े बड़े कॉइन जो है बीटीसी, इथेरियम, अडा जैसे कॉइन भी वो भी इस पर आपको बाई कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी खबर थी XRP के लिए। और जैसा कि आप देख रहे थे कि मैं आपको पिछले वीडियो में बताया था कि USDT के साथ कुछ इस तरीके की चीज़ें चल रही हैं कि उसके पीछे कुछ बैकअप की प्रॉब्लम चल रही है, लेकिन ये जिस तरीके से यूएसडीएस ये कॉइन आ रहा है इसके पीछे जो बैकअप है वो एसईसी का है, ये एक अच्छी बात है। तो दोस्तों क्वेश्चन ये उठता है कि एफटीएक्स यूएस जो कि अभी डूब गया और जिसकी बैंक्रप्सी जो है फाइल हो गई, उसके पीछे भी तो एसईसी का हाथ था, उसको भी एसईसी ने किस तरीके से अप्रूवल दिया था यूएस में काम करने के लिए और वो कैसे डूब गया। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो क्रिप्टो स्पेस में आती रहती हैं, बहुत सारी चीज़ें मार्केट में आती रहती हैं। तो हमेशा मैं आपसे यही कहूंगा कि थोड़ा सा सोच समझकर आप काम करें क्रिप्टो में। दोस्तों मैं एक अगली न्यूज़ पर लेकर आपको चलता हूं और वो खबर जो आ रही है वो Tether की तरफ से आ रही है। एक मिलियन USDT जो है Tether ने सोलाना से ट्रांसफर कर दिए हैं Ethereum चेन के ऊपर, और वन बिलियन यूएसडी का मतलब ये होता है कि बहुत कुछ चीज़ें हैं। तो ये जो चीज़ें की हैं सोलाना से इन्होंने इथेरियम पर चेंज किया है, ये थोड़ा सोचने वाली बात है कि सोलाना को क्यों छोड़ा उन्होंने, क्या सोलाना के पीछे कुछ ऐसी खबर आ रही है या कुछ ऐसा डाउट बन रहा है जो उन्होंने सोलाना से इसको Ethereum पर चेंज किया। तो ये थोड़ा सा मैंने ट्वीट भी किया था आप लोगों के लिए कि आप कुछ समय के लिए थोड़ा सा Tether से और सोलाना से थोड़ा सा दूर रहिएगा, इसमें इन्वेस्टमेंट जो है वो अभी ना करें। और अगर आप इसमें ट्रेडिंग कर रहे हैं तो उसको भी आप थोड़ी देर के लिए रोक सकते हैं जब तक कोई खास अपडेट इसमें नहीं आ जाती है। दोस्तों अगली बात मैं करता हूं FTX की, और आपने देखा होगा कि FTX जिस समय डाउन हुआ था और उसके बाद ये भी रूमर आ रहे थे कि FTX जो है वो हैक हो गया है, उसमें से पैसे निकाल लिए गए हैं और उसके पास बहुत कम फंड रह गया था। मैं आपको क्लियर कर दूं कि जो खबर आ रही है वो ये आ रही है कि बहामास जहां FTX का ऑफिस है वहां की गवर्नमेंट ने अपने जो भी इन्वेस्टर हैं उनको सिक्योर करने के लिए FTX को बोला था कि आप जो फंड रह गया है आपके पास, जो 7-8 बिलियन डॉलर्स का फंड रह गया था, उसको उन्होंने बोला था कि आप हमें ट्रांसफर कर दीजिएगा, और उसको उन्होंने ट्रांसफर करा लिया था अपने अकाउंट में, और वो एक तरीके से उसको कहा गया था कि ये हैक हो गई है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। आपको मैं एक स्क्रीन पर दिखा रहा हूं इसकी खबर को। ये खबर आ रही थी बहामास की तरफ से, उन्होंने वहां की जो सिक्योरिटी रेगुलेटर्स हैं वो स्पेशल ध्यान रखते हैं अपने इन्वेस्टर्स का कि उनका कोई भी इन्वेस्टर जो है उसको नुकसान ना हो, जो भी उनको उन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया है वो बरामद हो जाए। इसी चक्कर में उन्होंने उसकी जो भी ट्रांजेक्शन थी और जो विड्रॉल वगैरह थे वो सारे रोक दिए थे और उसको कहा गया था कि ये हैक हो गया। जस्टिन बीबर के नाम तो आप अच्छी तरीके से जानते होंगे, उन्होंने जनवरी में आपे एनएफटी जो थी वो खरीदी थी, बोर्ड आपे एनएफटी, और उसकी वैल्यू जो उन्होंने उस समय खरीदी थी 1.31 मिलियन डॉलर की खरीदी थी। और अभी जो एनएफटी है वो डाउन होकर केवल 72,000 डॉलर के आसपास की रह गई है। तो ये बहुत बड़ा पैनिक लोगों में है, और ऐसा केवल जस्टिन बीबर के साथ ही नहीं है, बड़ी-बड़ी जो 4-5 एनएफटी हैं जो मिलियंस डॉलर में बिकी हैं उनके साथ भी यही हुआ है कि वो इस बियर मार्केट में उनकी कीमत जो है वो 90-80% तक नीचे गिर गई है। लेकिन दोस्तों मैं आपको यही बताना चाहता हूं कि बियर मार्केट कब नहीं आया, 2018 में भी आया, 2017 में भी आया, आते रहे हैं बियर मार्केट। और हमेशा जब भी बियर मार्केट आते हैं लोग बाग उसकी आलोचना करते रहे हैं कि क्रिप्टो गई, ये डेड होने वाला है, बिटकॉइन जीरो होने वाला है। बहुत सारे व्यक्तित्व आते हैं। पिछले सीजन की बात मैं अगर कहता हूं, जो बिटकॉइन था दो ढाई हजार तीन हजार डॉलर का चल रहा था, किसी ने सोचा भी नहीं था कि ये उन्नीस हजार डॉलर तक जो पिछले सीजन पर हुआ था ऑल टाइम हाई वहां पहुंचेगा। लेकिन उन्नीस हजार डॉलर तो छोड़ो, बिटकॉइन जो है वो सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर तक टच कर गया। तो ये एक अप्रत्याशित चीज जो है cryptocurrency के साथ जुड़ी हुई है। तो अगर मैं ये कहूं कि आने वाले टाइम में बिटकॉइन जो है वो वन मिलियन डॉलर का या 1.5 मिलियन डॉलर का हो जाएगा तो इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं है, क्योंकि कुछ भी हो सकता है, ये cryptocurrency है। अगली खबर जो दे रहा हूं वो बहुत अच्छी खबर है, और वो खबर ये है कि रोनाल्डो का नाम तो आपने सुना होगा, फुटबॉल के बहुत ही महान खिलाड़ी हैं और बहुत ही बड़ी एक तरीके से हस्ती हैं। उन्होंने अपनी एनएफटी जो है वो लॉन्च की है अभी बाइनेंस के साथ और बाइनेंस पे इनकी एनएफटी आपको अवेलेबल हो जाएगी। तो ये एक बहुत अच्छा कोलैबोरेशन हुआ है बाइनेंस का और रोनाल्डो का। तो दोस्तों हम इस तरीके की आपको न्यूज़ जो है वो लेकर आते रहते हैं, बहुत सारे अपडेट आपको हम बताते रहते हैं, बहुत सारे खन बहुत सारे कंफ्यूजन जो आपके दिमाग में आते रहते हैं वो भी हम कोशिश करते हैं कि आपको हम उनका उत्तर देते रहें, आपको प्रॉपर गाइड करते रहें। दोस्तों अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन होता है या किसी तरीके की आपको कोई भी बात पूछनी है हमसे, हमारी टीम से, आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं। हमारी टीम या मैं जब भी फ्री होऊंगा मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा, कोशिश करूंगा। दूसरा, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो दोस्तों थोड़ा सा लाइक कर दीजिएगा, जिससे हिम्मत बनी रहती है। आपके लाइक से बहुत मोटिवेशन जो है वो मिलता है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी का भी बटन दबा लीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन भी जो है वो टाइम से मिलती रहेगी और आपको जो भी अपडेट है आप पता रहेगा कि आप cryptocurrency में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। अगली बात दोस्तों, अगर आप हमारा वीडियो पसंद करते हैं तो इसको शेयर जरूर कर दें, जिससे जो नॉलेज है वो फैलेगी लोगों में और नई जागरूकता लोगों को मिलती रहेगी। दोस्तों अगर आपने हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, ट्विटर भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे हम आपको हमेशा 24/7 आपको अपडेट उस पर डालते रहते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ काफ़ी कुछ अपडेट और न्यूज़ हुई। अगली बार फिर किसी नई ताज़ा अपडेट के साथ आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।